दोस्तों House Construction स्टेप्स का आज पांचवा पार्ट है। तो अगर हम बात करें, अगर घर की कंस्ट्रक्शन करवा रहे हो और अगर आपको रेट नहीं पता है कि किस काम के लिए कितना लेबर रेट होना चाहिए, टोटल मतलब फुटिंग से लेके लास्ट फिनिशिंग तक हर एक आइटम का आपको रेट पता होना चाहिए। भले रेट वो ऊपर नीचे हो, लेकिन आइडिया अगर आपको होगा तो आप धोखाधड़ी से बच सकते हो। क्योंकि अगर कोई चीज़ डेढ़ सौ रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से मार्केट लेबर रेट है और आपको कोई तीन सौ बोल दो और आप उसको बोलोगे नहीं तीन सौ नहीं ढाई सौ, तो सौ रुपया आप ज़्यादा दे रहे हो। लेकिन अगर आपको आइडिया है कि डेढ़ सौ है, एक सौ अस्सी या एक सौ साठ सत्तर होगा तो दस बीस रुपये आगे पीछे चलते हैं। तो आज इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट बताने वाला हूँ फुटिंग से लेके लास्ट फिनिशिंग तक लेबर रेट क्या हो सकता है। आप किसी भी एरिया में हो तो मोस्टली यही रेट चल रहे हैं, दस बीस रुपये आगे पीछे होगा, लेकिन आपको आइडिया लग जाएगा कि क्या आपको रेट देना है। तो हम फुटिंग से स्टार्ट करते हैं। देखो, जब घर की कंस्ट्रक्शन करवाई जाती है, प्लिंथ तक अलग रेट रहते हैं, मतलब जो हमारा सब स्ट्रक्चर रहता है, मैं प्लिंथ तक पकड़ के चलिए, फुटिंग और प्लिंथ तक जो रेट है इस समय वो चल रहा है आपका 110 से 115 रुपया पर स्क्वायर फीट, जिसमें लेबर रेट है, ये मटेरियल के साथ नहीं बोल रहा मैं, 110 से 115 रुपये पर स्क्वायर फीट लेते हैं, जहां फुटिंग आपकी कंप्लीट होगी, शटरिंग वो देगा, ये सब चीज़ें। तो कितना हो गया 110 से 115 रुपये स्क्वायर फीट। कई जगह फुटिंग की जाती है और कई जगह क्या होता है, सॉइल अच्छी नहीं होती है तो वहाँ पाइल फाउंडेशन की जाती है, ठीक है। तो पाइल फाउंडेशन का जो रेट चल रहा है वो चल रहा है हमारा तीन सौ रुपया से लेके तीन सौ चालीस रुपया पर मीटर के हिसाब से। मतलब जितना मीटर नीचे जाते जाएंगे उतना तीन सौ तीन सौ ऐड करते हैं। मतलब बाई चांस आप अगर छः मीटर नीचे गए तो सिक्स इंटू साढ़े तीन सौ आप कर लीजिए, तो आपका कुछ उतना खर्चा पड़ने वाला है किस पे, पाइल फाउंडेशन पे, लेबर रेट की मैं बात कर रहा हूँ। फिर मोस्टली कभी कभी क्या होता है, कुछ लोग नीचे बेसमेंट बनाते हैं, ऊपर कंस्ट्रक्शन करवाती है। और ये छोटे मोटे, ये मैं हाई राइज बिल्डिंग की बात नहीं कर रहा, किसी कमर्शियल बिल्डिंग की बात नहीं कर रहा, नॉर्मल जो कंस्ट्रक्शन होती है हज़ार दो हज़ार स्क्वायर फीट की, तो उसकी बात कर रहा हूँ, क्योंकि जितनी बड़ी कंस्ट्रक्शन होगी उतनी कॉस्ट ज़्यादा होती है। तो नॉर्मल जो हम लोग कंस्ट्रक्शन करवाते हैं उस चीज़ की हम बात कर रहे हैं। तो अगर हम बेसमेंट करवाते हैं, बेसमेंट की आप क्या करवा रहे हो, आपने एक्सकवेशन करवाई, ठीक है, खुदाई करवाई, तो वो जेसीबी के हिसाब से मतलब हज़ार से बारह सौ रुपया पर घंटे के हिसाब से जेसीबी आपका चार्ज करेगी, वो आपको एक्सकवेट करके दे देगी। लेकिन जब हम उसकी कंस्ट्रक्शन करवाएंगे तो वो जो रेट है इस समय वो है दो सौ बीस रुपये से लेके दो सौ अस्सी रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से होगा। वहाँ आपके वो रिटेनिंग वॉल भी करेगा, आपके पिलर्स भी देगा, ब्रिक वर्क भी करेगा, प्लास्टर भी करेगा, सब कुछ कंप्लीट आपको करके देगा। जो कौन सा सिविल वर्क, वो आपका अप्रॉक्स आप पकड़ के चलिए ढाई सौ रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से इस समय रेट चल रहा है। सब चीज़ें सुनने पे है, ध्यान पूरा यहाँ फोकस रखना, अगर नहीं सुनाई दिया बाप पे रिपीट करके कर लेना। तो अगर आप ग्राउंड फ्लोर बनाते हो, मतलब सिर्फ सिंपल एक स्टोरी बनाने जा रहे हो, तो इस समय जो मार्केट रेट है वो है दो सौ तीस रुपया पर स्क्वायर फीट के हिसाब से, जिसमें आपका ऊपर से प्लिंथ बीम्स के ऊपर से स्टार्ट हो जाएगा आपका पूरा स्ट्रक्चर। मतलब आपको दीवारें करके देंगे, प्लास्टर करके देंगे, स्लैब डाल के देंगे, शटरिंग उनकी रहेगी, स्टेजिंग उनकी रहेगी, जो भी मटेरियल लेबर प्लस मटेरियल उनका रहेगा, मटेरियल इन द सेंस सिर्फ शटरिंग तक, ठीक है। और बाकी जो रेता बजरी वो सब आपका रहता है। अगर वो कंप्लीट आपको देना होता है आपको किसी को कि पूरा आप स्ट्रक्चर बनाओगे तो वो नीचे फुटिंग से स्टार्ट करेगा, फिनिशिंग तक आपको करके देगा। वो रेट इस समय है तेरह सौ से लेके पंद्रह सौ रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से। कितना? तेरह सौ से पंद्रह सौ स्क्वायर फीट के हिसाब से। दो हज़ार बाईस के रेट में बता रहा हूँ आपको ये। नेक्स्ट जो होता है सेप्टिक टैंक अलग से बनाया जाता है, ठीक है। सेप्टिक टैंक का जो खर्चा इस समय पड़ता है वो पड़ता है तीन सौ रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से। मतलब आपने ओवरहेड या सेप्टिक टैंक आपको बनाना है तो स्लैब को नाप लिया जाता है और स्लैब को मेजरमेंट किया जाता है। जो भी मैं चीज़ें आपको बोल रहा हूँ उसमें स्लैब को मेजरमेंट किया जाता है। फिर जब इसमें क्योंकि सीढ़ी और Parapet Wall अलग से होती है, सीढ़ी का अलग होता है और Parapet Wall का भी अलग होता है। तो अगर हम बात करें Parapet Wall का जो ब्रिक वर्क, उसका प्लास्टर डिज़ाइन, वो सब आपको पचास रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से मिल जाएगा, कॉन्ट्रैक्टर करके देगा, ठीक है। अभी हम बेसिक चीज़ें और पकड़ते हैं। अर्थ वर्क जो किया जाता है, एक्सकवेशन जो की जाती है, उसमें अगर आप मैन्युअली खुदवाने जाओगे किसी से तो वो आपका तेरह रुपये से अठारह रुपये पर क्यूबिक फीट के हिसाब से चार्ज किया जाता है। कितना? तेरह से पंद्रह रुपये। फिर जो कंक्रीटिंग की जाती है, जो फुटिंग की हो गई, प्लिंथ बीम की हो गई, वो होती है अठारह रुपये से बीस रुपये क्यूबिक फीट। कितना? अठारह से बीस रुपये क्यूबिक फीट आपसे चार्ज किए जाएंगे। लेकिन जो कॉलम की कंक्रीटिंग की जाती है, कॉलम की भराई की जाती है, तो उसमें आपके थोड़े ज़्यादा लिए जाते हैं, पच्चीस से अट्ठाईस रुपये क्यूबिक फीट के हिसाब से आपसे चार्ज किए जाएंगे। वैसे प्लिंथ बीम की कंक्रीटिंग करनी है तो वहाँ पंद्रह रुपये क्यूबिक फीट के हिसाब से चार्ज किए जाते हैं। फिर मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ होती है स्टील बाइंडिंग का। तो स्टील बाइंडिंग का भी काफ़ी समय ले रहे हैं, पाँच से छः रुपये के जी या पाँच हज़ार रुपया मीट्रिक टन मिनिमम आपसे चार्ज किए जाएंगे। और जो काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है, जो सीढ़ी होती है उसका कंक्रीट करना, तो इस समय उसका चालीस रुपये पर क्यूबिक फीट के हिसाब से आपसे चार्ज किया जाएगा। फिर हम जुड़ाई की बात करते हैं, ब्रिक वर्क की बात करते हैं। तो ब्रिक वर्क की दो टाइप की ब्रिक वर्क की जाती है, चार इंच की, नौ इंच की। क्ले बॉन्ड ब्रिक की बोल रहा हूँ मैं, लाल लाल ईंट की। तो चार इंच का जो लेबर रेट है वो पच्चीस रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से लिया जाता है, मतलब आपकी लेंथ और हाइट नापी जाएगी। और नौ इंच के लिए चालीस रुपये पर स्क्वायर फीट आपसे चार्ज किया जा सकता है। फिर हम बात करें आपकी बच गई Flooring, तो Flooring में दो टाइप की वॉल की भी होगी और नीचे होती है। तो जो नीचे वाली Flooring रहती है वो आपका रेट सोलह रुपये से अठारह रुपये लिए ले, ले लेते हैं, जिसमें आपका ग्रूव नहीं होता है। तो अगर आपको ग्रूव रखवाना है तो आपसे पाँच से छः रुपये एक्स्ट्रा लिए जाएंगे, मतलब बीस से बाईस रुपये पर स्क्वायर फीट Flooring का पकड़ के चलिए। और आपका जो वॉल Tile का रहेगा वो उन्नीस से बीस रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब इस समय रेट चल रहा है। फिर हम बात करते हैं पेंटिंग का जो काम रहता है। पेंटिंग में आपका दो कोट पुट्टी आ गया, फिर प्राइमर आ गया, पेंट आ गया, तो वो आठ रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से आपसे चार्ज किया जाता है। फिर अगर हम बात करें सीलिंग का प्लास्टर करवाना है, सीलिंग का प्लास्टर थोड़ा पतला रहता है, कम मतलब एक ले छः छः से सात एम एम किया हो अच्छा है, वो पंद्रह रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से आपको दिया जाता है। और इंटरनल और एक्सटर्नल प्लास्टर जो रहता है अंदर का और बाहर का, तो वो बीस रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से लिया जा रहा है इस समय। जो खर्चा रहता है एल्यूमिनियम की, आजकल मोस्टली विंडो एल्यूमिनियम की लगवा रहे हैं, तो उसको फिटिंग का लगाने का क्या खर्चा रहता है, तो अगर थ्री ट्रैक स्लाइडिंग विंडो रहनी है, मतलब तीन ट्रैक की होती है, आपने देखी होगी, तो वो आपको पाँच सौ अस्सी से छः सौ रुपये आपसे चार्ज किया जाएगा। चार ट्रैक की है तो सात सौ रुपया। फिर जो मास्किटो नेट लगाया जाता है, मतलब जाली लगाई जाती है, वो आपका दो सौ रुपया आपसे चार्ज किया जा सकता है। फिर फॉल सीलिंग की अगर हम बात करें, फॉल सीलिंग में आपको अगर पीओपी की आप करवाते हो तो पंचानवे से एक सौ बीस रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से रेट है। अर्क्लिक जो रहती है एक्लिक, तो वो आपकी एक सौ पचपन, और पीवीसी की अगर आप करवाते हो तो पीवीसी की समय एक सौ दस से लेके एक सौ पंद्रह रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से होता है। बाकी डिज़ाइन पे भी डिपेंड होता है कि आप किस हिसाब से करवाने जा रहे हो। ये हर चीज़ जो भी आइटम मैंने बताई ना यहाँ पर लेबर रेट, ये मैं इस पर पहले वीडियो डाल चुका हूँ। आजकल लोग वॉल पेपर करवाते हैं दीवारों पे, वॉलपेपर का जो रेट है टेक्सचर का, मतलब सिंपल वाले का तो दस रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से लेते हैं, लेकिन जो टेक्सचर आता है, टेक्सचर वाले उनको थोड़ी दिक्कत होती है लगाने में, तो वो आपसे पंद्रह रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से चार्ज कर सकते हैं। फिर हम बात करें मॉडुलर किचन की, तो मॉडुलर किचन की लेबर रेट अगर हम बात करें तो आपका साढ़े तीन सौ रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से लिया जाता है। जो भी बार बार का आपके बॉक्सेस होंगे उनको साढ़े तीन सौ के हिसाब से चार्ज कर लीजिए। अगर आप मतलब उस मटेरियल के साथ जाते हैं तो पकड़ के चलिए उन्नीस सौ से दो हज़ार रुपये पर स्क्वायर फीट आपका खर्चा आएगा किस पे, मॉडुलर किचन पे। तो ये बेसिक रेट थे, मतलब ये रेट आपको पता होना चाहिए, तो आप घर की कंस्ट्रक्शन जब करवाओगे तो धोखाधड़ी से बच सकते हो। मतलब आपको रेट, आपको आइडिया लग गया कि क्या रेट किस चीज़ का होना चाहिए, तो जब भी आप कॉन्ट्रैक्टर करने जाओगे तो आप उससे बार्गेनिंग कर सकते हो, ऊपर नीचे करवा सकते हो। तो आई होप आपको अपने जो भी रेट हैं कंस्ट्रक्शन के वो पता चल गए होंगे। जो रह गए हैं, मैं क्या बोल रहा हूँ, जो रह गए हैं वो कमेंट आपको करना है कि सर ये रेट रह गए हैं, ये आपने नहीं बताए हैं, तो वो मैं अलग से लेके आऊँगा वीडियो। आप जब तक आपको हर चीज़ का रेट नहीं मिलता है तो मैं वीडियो लाता रहूँगा। बस आपको क्या करना है, जिस रेट जो, जो रेट आपको नहीं पता चला है आप कमेंट करो। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। और इस सीरीज़ के पाँचवीं वीडियो आज चार वीडियोस आ चुकी हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, वो भी देख लीजिए। डिस्क्रिप्शन में रहेंगे और अलग से प्लेलिस्ट भी बना के रखी है। Thank you guys.